हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। CSIR NET या IIT JAM exam की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मेहनत तो करते हैं पर इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाते हैं। तो ऐसी कौन सी गलतियां स्टूडेंट करता है जिसकी वजह से वो ये एग्जाम क्रैक नहीं कर पाते हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगा कि अगर आप भी इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन गलतियों को ना करें। तो सुन शुरू करते हैं। सुन बात करेंगे, सबसे पहली जो गलती होती है वो होती है लैक ऑफ प्रॉपर प्लानिंग और एग्जाम स्ट्रेटजी। आप नेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप IIT JAM exam की तैयारी कर रहे हैं, आपको एग्जाम पैटर्न के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं है। पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, लाइक अगर CSIR की बात करें तो जनरल एप्टीट्यूड को कैसे डील करना चाहिए, उसके लिए क्या कोर्स कंटेंट होता है, उसके ऊपर अगर आप मेहनत करते हैं और कंसिस्टेंटली टाइम देते हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत फायदेमंद होता है। पार्ट बी की बात करी जाए और पार्ट सी की बात करी जाए तो पार्ट बी में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं, पार्ट सी में मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। दोनों की स्ट्रेटजी डिफरेंट होती है। इसी प्रकार से अगर आप IIT JAM की बात करें तो IIT JAM के अंदर भी ए बी सी तीन पार्ट होते हैं, जहां पर ए पार्ट के अंदर multiple choice question, part B के अंदर एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और पार्ट सी में एनएटी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तीनों को सॉल्व करने का अलग तरीका होता है और कहीं ना कहीं इस पे मैंने काफी अच्छा काम कर रखा है, मैंने वीडियोस भी अपलोड कर रखे हैं, अगर आपको नहीं पता तो आप जाके देख सकते हैं। पर स्टूडेंट आपको यहाँ पे स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी इस टाइप के पोर्शंस को सॉल्व करने के लिए। प्लस आपको यह भी पता होना चाहिए सिलेबस क्या है और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जो कि हाई वेटेज है जिस पे आपको कहीं ना कहीं ध्यान देना चाहिए। और खास करके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल ये भी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, तो आपको क्वेश्चंस भी ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करने चाहिए। एक जो भी वीक आपके कंसेप्ट्स हैं उन पे ज्यादा आपको फोकस करने की जरूरत है। हाँ, अगर आपने कोई टॉपिक बिल्कुल नहीं पढ़ रखा है तो फिर तो अलग बात है, पर आपने कोई टॉपिक पढ़ रखा है और आपको लगता है कि यार इसमें थोड़ा सा मैं लाइक कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहा हूं, तो उसको कहीं ना कहीं आपको टाइम देना चाहिए। नॉट सॉल्विंग एनफ क्वेश्चन, एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स की नजर आती है, वो पढ़ता बहुत रहता है ना, ये पढ़ेगा वो पढ़ेगा, उसकी क्लास ले ली, उसके पीडीएफ नोट्स ले ली, सब कुछ पढ़ लिया उसने, पर वो क्वेश्चन सॉल्व करने से डरता है, है ना, और सॉल्व भी करता है तो देख के उसको सॉल्व कर लेता है, पर खुद से क्वेश्चंस को ट्राई नहीं करता है। छोटे छोटे डाउट्स होते हैं उस पर वो खुद नहीं सोचता है, उसकी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप नहीं हो रही है, वो क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पा रहा। ये कहीं ना कहीं समस्या होती है। और बहुत सारे बच्चे एग्जाम देते हैं, बाद में जब उनका फीडबैक आता है कि सर मैंने ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रैक्टिस नहीं करी, इसलिए मैं इस एग्जाम को अच्छे मार्क्स से क्रैक नहीं कर पाया। तो इसमें आपको क्वेश्चन ज्यादा सॉल्व करना चाहिए। दूसरा है फियर ऑफ टेस्ट, वो ये कि आप टेस्ट सीरीज लगाते नहीं है, है ना। आपको ऐसा लगता है कि यार कम मार्क्स आए तो फिर क्या होगा, मैं अगर अच्छा नहीं स्कोर कर पाऊंगा तो मेरा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा, तो आप मॉक टेस्ट और टेस्ट सीरीज नहीं लगाते हैं, आपको ज्यादा ज्यादा लगाना चाहिए। इसलिए आप अगर बाई चांस जो भी स्टूडेंट मेरा मैथ्स केयर पे मुझसे पढ़ रहा है तो लगभग मैं 10 से 12 क्वेश्चन रोज सुबह सुबह कॉम्बैट सीरीज में सॉल्व कराता हूं। आप यहां पे जाके देख सकते हैं। फोर डबल नाइन इसकी प्राइस है, जहां पर हम सुबह सुबह आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कराते हैं। आप अगर उनके रिकॉर्डेड वीडियोस भी देखना चाहें तो आपको मिल जाएगा। दूसरा हमारी जो टेस्ट सीरीज है वो सेवन डबल नाइन में आपको मिल जाती है, जहां पर subject wise multi subject test, full length test, ये सब कुछ आपके लिए अवेलेबल है। अगर आप CSIR NET की टेस्ट सीरीज लेना चाह रहे हैं तो हमारा फर्स्ट फुल लेंथ टेस्ट बिल्कुल फ्री है, जो कि कल 15 नवंबर को होने वाला है मैथ्स के ऐप पे, तो आप देख सकते हैं। और आपका जो ये टेस्ट देने का जो फियर है ये कहीं ना कहीं दूर करने की कोशिश करिए। और मार्क्स कम आ रहे हैं तो परेशान होने की जरूरत नहीं, हमें उस पर काम करने की जरूरत है। सो नेक्स्ट है neglecting mock analysis and PYQs, है ना। हम लोग क्या करते हैं कि जो भी हमारे मॉक्स में मार्क्स कम आ रहे हैं तो हमको एनालिसिस नहीं करते कि किस पॉइंट में हमारे पास किस टॉपिक में ऐसा है जहां पर हम कम मार्क्स लेके आ रहे हैं, कौन सा टॉपिक है हमारा जो स्ट्रांग है, पीवाईक्यूज हम नहीं सॉल्व करते हैं, तो कहीं ना कहीं इस पर काम करने की आवश्यकता है। इनकंसिस्टेंसी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां पे नजर आती है कि बच्चा रेगुलर स्टडी नहीं कर रहा है। कभी 2 घंटे 3 घंटे पढ़ लिया, कभी एक दिन कुछ नहीं पढ़ा, फिर 2 दिन मा, मामा के यहाँ शादी में चला गया, फिर 3 दिन वापस वो पढ़ लिया, फिर 2 दिन कॉलेज के कुछ काम में लग गया। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी समस्या होती है। आपको कंसिस्टेंटली 2 से 3 घंटे कम से कम देना पड़ेगा, और अगर 5 से 6 घंटे देते हैं तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, पर कहीं ना कहीं आपको खुद से समय देने की आवश्यकता है। Consistency is very important. Exam pressure, अगर आप एग्जाम के 3 घंटे की बात करें तो बहुत सारे बच्चे मेहनत तो बहुत करते हैं, पर जो 3 घंटे होते हैं एग्जाम के उसको वो हैंडल नहीं कर पाते, उस प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाते। और खास करके सर एग्जाम जैसे करीब आ जाता है, सर मैं डीमोटिवेट हो जाता हूं, सर मेरा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है, ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी समस्या होती है। तो सुनिए, तभी होगा जब आप सब्जेक्ट में कॉन्फिडेंट होगे। आप शॉर्ट नोट्स बनाइए, आप डेली उसको रिवाइज करिए और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहिए। अगर आप ये सब चीजें करते हैं, आपके दिमाग में हर चीज की कंसेप्ट क्लियर है, तो मुझे लगता है कि ये जो एग्जाम प्रेशर है ये कहीं ना कहीं कम रहेगा। खास करके मॉक टेस्ट भी आपको लगाना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा अगर आप प्रैक्टिकल जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, खास करके जो काउंटर एग्जाम्पल्स है, थ्योरम के स्टेटमेंट्स हैं, इनको डेली बेसिस पे रिवाइज करना और फिर उनको क्वेश्चंस में अप्लाई करना, अगर ये सब चीजें कर रहे हैं तो आपको मुझे लगता है प्रेशर कहीं नहीं होगा। और ये सब कुछ गेम ऑफ कॉन्फिडेंस होता है। एक पर्सन है जो साइकिल चला रहा है या बाइक चला रहा है, वो चलाता है तो उसको लगता है कि हाँ मैं चला लूंगा, मैं गिरूंगा नहीं, उसको चलाने का कॉन्फिडेंस होता है। तो ये जो कॉन्फिडेंस होता है वही आपको कहीं ना कहीं यहाँ पे बनाए रखना है कि आपने अगर पढ़ रखा है, आपके कंसेप्ट क्लियर है, तो फिर आपको ये जो फियर है इसको कहीं ना कहीं दूर रखना चाहिए और आपको 100% अपना डेडिकेशन के साथ अपनी तैयारी करनी चाहिए। मेहनत आप अपनी पूरी करिए, बाकी ऊपर वाले पे छोड़ दीजिए। दूसरा एक और पॉइंट है जो यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा है, वो ये कि आप बहुत सारे लोगों के कंटेंट को लाइक फॉलो करते हैं। आप इस एजुकेटर से पढ़ रहे हैं, उससे पढ़ रहे हैं, उससे पढ़ रहे हैं, वो वाला बुक का पीडीएफ देख रहे हैं, वो उसके नोट्स देख रहे हैं। कहीं ना कहीं इन सब चीजों में समय बर्बाद करना बंद करिए। किसी एक एजुकेटर को फॉलो करिए जिसका कंटेंट आपको समझ में आता है और रेगुलर की क्लासेस को अटेंड करिए, तो then it will be good for you. बाकी इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, इनमें से ऐसा कौन सा पॉइंट ऐसा है जो कि आपको लगता है कि हाँ सर यार ये हमारे लिए गड़बड़ है और इसकी वजह से मेरे को दिक्कत होती है, तो प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। बाकी जो स्टूडेंट CSIR NET या IIT JAM दे चुके हैं उन्होंने ऐसी कौन सी गलती करी इसमें से, वो भी कमेंट करके मुझे यहाँ पे बता सकते हैं। बाकी अगर आप CSIR NET या IIT JAM का हमारा कोर्स लेना चाह रहे हैं मैथ्स केयर ऐप पे, तो सुन दिसंबर 2024 का जो कोर्स है वो टू ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा, जहां पर हमारी live classes, recorded, full course, crash course, combat series, general aptitude, foundation, ये सब कुछ आपको टू ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा। अगर आप जून 2025 की तैयारी करना चाह रहे हैं तो एट फोर डबल नाइन में आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा। अगर आप IIT JAM 2025 की तैयारी करना चाह रहे हैं तो हमारा कोर्स थ्री ट्रिपल नाइन में है, जहां पर full course, live, recorded, PDF, combat, crash course, ये सब कुछ आपको मिलेगा। साथ में टेस्ट सीरीज भी आपके लिए यहाँ पे है। जैम 2026 का भी आपको सेवन ट्रिपल नाइन में हमारा कोर्स मिल जाएगा। स्टूडेंट अगर आप CSIR NET की टेस्ट सीरीज लेना चाह रहे हैं तो 15 नवंबर को हम लॉन्च कर रहे हैं। हमारा पहला फुल लेंथ टेस्ट फ्री है, आप दे सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आप IIT JAM की टेस्ट सीरीज लेना चाह रहे हैं तो ये भी आपको सेवन डबल नाइन में मिल जाएगी, जहां पर topic wise test, full length test and multi concept test and PYQs, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। इसमें IIT JAM का अगर कोर्स ज्वाइन करना चाह रहे हैं या जून 2025 के लिए CSIR NET की तैयारी करना चाह रहे हैं तो 15 नवंबर से हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी बुक्स है जो कि अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल, साथ में मैथ्स केयर ऐप पे भी आपको रीजनेबल प्राइस में मिल जाएगी। ये हमारा टेलीग्राम है, ज्वाइन कर लीजिए, हमारी क्लासेस की अपडेट्स मिलती रहती है। और ये हमारा ऐप है जो कि एंड्रॉइड एंड आईओएस पे अवेलेबल है। कैसे मैथ्स केयर ऐप पे सब्सक्रिप्शन लेना, इसका वीडियो यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। अगर आप CSIR NET या IIT JAM exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटजी होनी चाहिए, इस पे आप डिटेल वीडियो यहाँ पे जाके देख सकते हैं। धन्यवाद।